नमस्कार, बहुत स्वागत व्यूअर्स, आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki। मैं मेहमानों के साथ फिर हाजिर हूं। समीर चौगांवकर साहब, अवधेश कुमार जी, विजय त्रिवेदी जी, हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, एक बार फिर आप सबका स्वागत। बात अब जरा गांधी जयंती पर करते हैं नरेंद्र मोदी की। प्रधानमंत्री ने आज स्वच्छता अभियान में हिस्सा लिया है। दिल्ली के पंडारा पार्क के नवयुग स्कूल में आज वो सुबह सुबह पहुंचे, जहां उनके उन्होंने स्कूल के बच्चों के साथ मिलकर पार्क में झाड़ू लगाया, बच्चों के साथ बातचीत भी की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10 साल पहले 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के इस खास मौके पर swachh bharat mission की शुरुआत की थी और आज इस मिशन के भी 10 साल पूरे हो गए हैं। तस्वीरें तो आप देख ही रहे हैं, कुछ बातचीत भी हुई, आपको सुना देता हूं मैं पहले, फिर उसके बाद आगे बात करेंगे।
ये युग स्वच्छ अभियान का, प्रगति और उत्थान का, जीवन के हर पहलू में श्रमदान करे इंसान।
स्वच्छता से क्या क्या फायदा और उसमें सबसे ज्यादा कष्ट माताओं बहनों को होता था, बेटियों को होता था। जब से हमने ये swachh bharat abhiyan चलाया तो स्कूलों में टॉयलेट बनाए, सबसे पहले बच्चियों के लिए अलग बनाए, और उसका ही परिणाम हुआ कि आज बच्चियों का ड्रॉप आउट रेट बहुत कम हुआ, बच्चियां स्कूल में पढ़ रही हैं। तो स्वच्छता का फायदा हुआ कि नहीं हुआ?
Yes, sir.
आज किस किस का जन्म जयंती है? हाँ, और दूसरा
लाल बहादुर शास्त्री।
लाल बहादुर शास्त्री। अच्छा, आप में से कोई योगा करते हैं? अरे वाह, इतने सारे। आसन से क्या फायदा होता है?
सर हमारी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी और
फ्लेक्सिबिलिटी और
सर उससे डिजीज भी कम होता है सर, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है बहुत।
तो ये आप प्रधानमंत्री का एक इंटरेक्शन बच्चों के साथ, स्कूल के बच्चों के साथ देख रहे थे। देखिए, वैसे तो एक ये रिचुअल है, हर साल आप देखते हैं प्रधानमंत्री होते हैं, मुख्यमंत्री होते हैं, बड़े नेता कहीं ना कहीं वो प्रतीकात्मक तौर पर झाड़ू लगाते हैं। अच्छी बात है, इससे लोगों को, खासकर बच्चों को प्रेरणा भी मिलती है और इस सरकार ने तो कम से कम इस फ्रंट पर बहुत अच्छा काम किया है। प्रधानमंत्री ने लाल किले से कहा था मैं टॉयलेट बनाऊंगा, जैसा उन्होंने बताया भी आपको इसी बातचीत में, स्कूलों के अंदर टॉयलेट बनाए, बच्चों के लिए अलग टॉयलेट बनाए, ओपन डेफिकेशन फ्री, खुले में शौच से गांवों को मुक्त कराने के लिए बहुत बड़ा अभियान चलाया। अब उस पर आप राजनीति कर सकते हैं, दावों में मीन मेक निकाल सकते हैं कि पूरा हंड्रेड परसेंट ओडीएफ हुआ है कि नहीं हुआ है, लेकिन कुछ तो काम हुआ ही होगा। आ, हर गाँव में जो है शौचालय बने हैं, अब जो नए घर सरकार बनाती है उसके अंदर टॉयलेट, पक्का टॉयलेट होता ही है। तो ये सारे अभियान और इसको बिल्कुल वॉर फुटिंग पर या एक अभियान और एक टारगेट ओरिएंटेड तरीके से इस काम को किया गया। अब उसका क्या नतीजा आया, क्योंकि कोई भी चीज़ आप काम कर रहे हैं तो वो उसकी उस, आपको दिखना चाहिए उसका रिजल्ट। अभी एक स्टडी हुई थी, उस स्टडी में पाया गया 60% तक कमी आई है बच्चों की, माफ कीजिएगा 60,000 से 70,000 बच्चों की जानें बच रही हैं हर साल। किस वजह से? प्रॉपर सैनिटेशन की वजह से, गंदगी कम होने की वजह से। तो जो बच्चों की बीमारियां लगने से मौत हो जाया करती थी कम उम्र में, उसमें बड़ी कमी आई है। अगर 60-70 शिशुओं की, बच्चों की जानें हम बचा पा रहे हैं इससे, तो अपने आप में काफ़ी सफल हो गया। तो एक तस्वीर आई थी और आज गांधी जयंती है, तो ये बात हमने आपसे करना चाहा।
ये भी आया उसमें ये भी रिपोर्ट आई है कि जो स्वच्छता मिशन के कारण रोग कम हुए, बीमारियां कम हो रही है बच्चों को, उसे पचास हजार करोड़ रुपया साल का बच रहा है, हर करोड़ रुपया लोगों का साल का बच रहा है इस स्वच्छता मिशन के कारण, बीमारियां नहीं हो रही उसके कारण।
बिल्कुल एग्जैक्टली, बिल्कुल पचास हजार करोड़ रुपए। हम्म
और 2014 से लेकर प्रधानमंत्री मोदी ने जो स्वच्छता की ओर ध्यान दिया, देखा जिस विषय पर कोई बात नहीं करता था, प्रधानमंत्री मोदी ने लाल किले से खुलकर बात की, होता कोई नहीं था और खुलकर कोई बात नहीं करता था।
इतना करेक्ट कर दूं, बात सब करते थे, होता कुछ नहीं था।
प्रधानमंत्री मोदी ने खुलकर बात की और उसे इंप्लीमेंट किया गांव-गांव शहर शहर। देखिए कहा जा सकता है कि मनमोहन की सरकार के समय भी निर्मल भारत की बात हुई थी, लेकिन जिस तरीके से इसे जन आंदोलन प्रधानमंत्री मोदी ने जब 2014 में शुरू किया है और प्रधानमंत्री मोदी के इनिशिएटिव लेने के बाद जिस तरीके से राज्य सरकारों ने लिया, सामाजिक संगठनों ने लिया और प्रधानमंत्री मोदी लगातार स्वच्छता के लेकर लोगों को जागरूक करते रहे, हर मंच पर बोलते रहे। और मुझे लग रहा है कि बिल्कुल आत्मसम्मान, बिल्कुल बिल्कुल सम्मान कैसे जोड़ा और सरकार ने दिल खोल के पैसा खर्च किया इसके लिए कि भैया शौचालय बनाना है वहां पे बनाइए, प्रधानमंत्री आवास के अंदर बनाइए, गरीबों के पास अगर शौचालय नहीं तुरंत तुरंत सहायता दीजिए।
सर इसको आत्मसम्मान के साथ जोड़ा आपने, टॉयलेट को इज्जत घर कहा। राइट राइट बिल्कुल।
मुझे लग रहा है ये जो आंदोलन बना,
बहुत बहुत अच्छी बात है कि ये एक स्लोगन से आगे बढ़ी बात, कम से कम दिखाई देने लगी।
बिल्कुल जन आंदोलन बनाइए
हर्षवर्धन जी,
देखिए, मुझे लगता है कि किसने बात की, क्या कुछ किया, वो एक जिसको हम कहें कि अलग अलग लोगों के लिए हिसाब से बात कर सकते हैं, लेकिन 10 साल में एक पूरी पीढ़ी स्वच्छता को अपने सामान्य व्यवहार में शामिल कर ले, ये सबसे बड़ी बात है। और साठ हजार प्रतिवर्ष बच रहे हैं, बच्चे बच जा रहे हैं, उनका जीवन बच जा रहा है, दवाइयों पर खर्च बच जा रहा है क्योंकि वो बीमार कम पड़ते हैं। और अगर आप ध्यान से देखिए तो देश के किसी भी हिस्से में आप चले जाइए, स्वच्छता बहुत हद तक लोगों के जीवन व्यवहार का अंग बन गई।
राइट,
अब कैसे पीएम काम करते हैं, अभी मैं अभी पढ़ रहा था, जिस स्कूल की ये तस्वीरें दिख रही हैं आपको IndiaTV की स्क्रीन पर, वहां गए तो उसकी प्रिंसिपल का मैं बयान सुन रहा था, वो कह रही है कि वहां जाके उन्होंने बच्चियों को समझाया कि सुकन्या समृद्धि का खाता है वो अपने माँ बाप से कह दो खुलवा ले।
अच्छा, सुकन्या समृद्धि क्या है?
अब मतलब बड़ी सामान्य सी चीज है सुकन्या समृद्धि, जिस पर अभी स्मॉल सेविंग में सबसे ज्यादा इंटरेस्ट रेट मिलता है और बच्चियों
क्योंकि इतनी स्कीमें होती हैं बच्चियों के लिए सेविंग स्कीम,
बच्चों, छोटी बच्चों
के लिए
छोटी बच्चियों,
के लिए।
है, तो आप उसमें एक सवा लाख रुपए तक अधिकतम उसमें जमा कर सकते हैं। तो वो आप एक जो कहते हैं ना बचत की आदत, तो स्वच्छता से लेकर बचत तक अगर कोई प्रधानमंत्री खुद सीख सिखा रहा है, जीवन व्यवहार में ला रहा है, तो निश्चित तौर पर बड़ी बात है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है वो ये कह रही है कि अगर हम इसको और 90 से जब से हमने यहां प्रोग्राम शुरू किया, अगर इस तरह का प्रोग्राम ये लागू हुआ होता तो 3 करोड़ बच्चों की हम जान बचा पाते 90
चलें सर, बहुत अच्छा काम खैर इस फ्रंट पर हो रहा है, जारी रहना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, मैं आपसे महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स डिस्कस कर रहा था। महाराष्ट्र में देखिए, कल हमने आपको दिखाया था यूपी के एक सांसद का बयान कि हमारी अब मुसलमानों की आबादी बढ़ गई है और अब तुम्हारी सरकार जाना तय है। महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस जो बीजेपी के सब, वहां के सबसे बड़े नेता माने जाते हैं, उन्होंने एक बार फिर कहा कि वोट जिहाद को लेकर, वोट जिहाद से हम 48 में से 14 लोकसभा सीटें हार गए। और उन्होंने उदाहरण देकर के बताया कैसे एक सीट पर इतने असेंबली सेगमेंट में हमारा कैंडिडेट जीत रहा था, आगे चल रहा था, केवल एक असेंबली सेगमेंट जहां पर मुसलमान ज्यादा हैं, उन्होंने एक तरफा वोट कर दिया और हमारा कैंडिडेट हार गया।
जलगांव,
कौन से?
मालेगांव, धुले धुले लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर पांच विधानसभा के ऊपर भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट जो भामरे साहब है वो एक लाख नब्बे हजार वोटों से आगे थे, लेकिन सिर्फ मालेगांव एक सीट है जहां से एक लाख चौरानवे हजार वोट कांग्रेस के कैंडिडेट को मिल गए, बच्चाओं को।
मालेगांव, धुले, धुले कॉन्स्टिट्यूएंसी में। तो ऐसे वो उदाहरण देकर के तो अब ये विधानसभा, विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी, अगर सवाल मेरा यह है कि ये विधानसभा चुनाव से पहले फिर एक बार वोट जिहाद की बात उन्होंने की है, इसकी चर्चा हम लोग आगे जाकर के करेंगे।
बिल्कुल।
अब बीजेपी तो कह रही है वोट जिहाद हो रहा है हमारे खिलाफ, मुसलमान एक तरफा हमें हराने के लिए वोट कर रहे हैं। उनके जो साथी हैं अजीत पवार, वो कह रहे हैं कि हम कम से कम 10% मुसलमानों को वोट देंगे, हम सारे समाज के लोगों की पार्टी है, हम सब लोगों को प्रतिनिधित्व देना चाहते हैं। अब इससे आगे बढ़ गए और वहां की राजनीति में क्या चल रहा है। अमित शाह जी कल गए हुए थे, वहां उन्होंने सब सीनियर पार्टी नेताओं के साथ बैठकर मीटिंग की। वहां से जो खबर निकली वो कि उन्होंने कहा कि देखिए ये जो चुनाव है 2024 विधानसभा का, इसमें तो आपके साथ साथी हैं, एकनाथ शिंदे शिवसेना है, आपके साथ अजीत पवार की एनसीपी है, इनके साथ मिलकर हम सरकार बनाएंगे, ये आपका लक्ष्य है। लेकिन 2029 में किसी सहयोगी के साथ नहीं, आपको अपने दम पर सरकार बनानी है। महाराष्ट्र में पिछली बार मैंने देखा तो उन 1985 में एक पार्टी की सरकार बनी थी और कांग्रेस पार्टी हो सकती है उस वक्त, तो मेरे ख्याल से और कोई पार्टी नहीं रही होगी जिन्होंने अपने दम पर सरकार बनाई। तब से केवल कोएलिशन गवर्नमेंट्स बन रही हैं 1985 से, 40 साल से। अब वो ट्रेंड जो है अमित शाह ने टारगेट दिया है कि वो तोड़ना है। फिर उन्होंने कहा कि आपको अपने हर बूथ पर 10% मतदाता बढ़ाना है। तो ये उस तरीके के लक्ष्य वो दे रहे हैं। लेकिन ये जो मुस्लिम वोट वाली और वोट जिहाद वाली बात है, इसको आप जरा सुनिए। मैं आपको देवेंद्र फडणवीस की बात सुनाता हूं, फिर संजय राउत जो कह रहे हैं उनके इस बयान पर, उसको भी सुन लीजिए।
वोट जिहाद आपल्याला पाहायला मिळाला. वोट जिहाद काय अर्थ आहे वोट जिहादचा? निवडणुकीतली हार जीत महत्वाची नाही, कधी हा पक्ष जिंकेल कधी तो पक्ष जिंकेल, पण काही लोकांचा आत्मविश्वास एवढा वाढलाय, त्यांना असं वाटतंय आमची संख्या कमी असली तरी आम्ही संघटित मतदान करून या ठिकाणी हिंदुत्ववाद्यांना पराभूत करू शकतो. आपण म्हणतो ना, म्हातारी मेल्याचं दुःख नाही आहे, काळ सोकावतोय, तशा प्रकारे काळ सोकावताना आपल्याला या ठिकाणी पाहायला मिळतोय. ही खऱ्या अर्थानं जागृत होण्याची वेळ आहे.
वोट जिहाद केला म्हणजे काय असतं जरा विचारा जरा. त्यांच्या तोंडात सध्या जिहाद फार येतोय. त्यांनी कुठे दुसरीकडे तलाक वगैरे देतात का? का निकाह करतायत कोणाशी? दुसऱ्या कुठल्या पक्षाशी निकाह करतायत का मतांसाठी? विचारा त्यांना जरा. हे काय सारखं जिहाद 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 करतायत? जिहादचा अर्थ समजून घ्या आणि मग बोला. तुम्हाला भ्रष्ट लोकांची मतं चालतात, भ्रष्टाचारी, मग याचा अर्थ असा आहे की तुम्ही भ्रष्टाचारांशी निकाह लावलात बोलू का? या सगळ्या भ्रष्टाचारांना तुम्ही आपल्याबरोबर घेतलं, मग तुम्ही त्यांच्याशी निकाह लावला सांगू.
आम्ही यावेळेस निवडणुकीच्या निमित्तानं मी माझ्या अल्पसंख्याक समाजाला पण सांगतोय, राज्यात जेवढ्या जागा राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाला महायुतीमध्ये मिळणार आहे त्याच्यातल्या दहा टक्के जागा मी मायनॉरिटीला देण्याचं काम करणार आहे. तशा प्रकारचा निर्णय मी घेतला. मी सर्व जाती धर्माला मानणारा शिवशाहू फुले आंबेडकरांचा एक समर्थक आहे. त्याच्यामुळं काही वाचाळवीर वेगवेगळ्या धर्माकरता, पंथाकरता, समाजाच्या करता टीका करतात, हे बरोबर नाहीये.
हाँ, एक इंटरेस्टिंग बात जो अजीत पवार अभी बोल गए कि नितेश राणे जो है समाज के समाज में वैमनस्य फैला रहे हैं, समाज के लोगों को आपस में लड़ा रहे हैं। नितेश राणे बीजेपी के विधायक हैं और इन्होंने तो क्या-क्या बयान नहीं दिए, मस्जिद में घुसकर मारूंगा अगर कभी हम पर हमले हुए तो, हमारे अगर एक भी धर्म पर्व पर, धार्मिक पर्व पर पत्थर भी चल गया तो तुम देखना हम क्या हल करते हैं तुम्हारे, इस किस्म के बयान वो दे रहे हैं। तो अजीत पवार कह रहे हैं कि भाई ये आदमी देखिए क्या क्या बातें करता है, लेकिन हम दस परसेंट मुसलमानों को वोट देंगे। देवेंद्र फडणवीस कह रहे हैं वोट जिहाद हो रही है हमारे खिलाफ। क्या सर, ये क्या एक हाथ कुछ कर रहा है दूसरा हाथ कुछ कर रहा है सरकार का?
देखिए, अजित पवार को तो अपनी राजनीति देखना है, वो तो शरद पवार के घर से राजनीति के संस्कार सीखें, शरद पवार ने कांग्रेस से राजनीतिक संस्कार सीखे और कांग्रेस की राजनीति, शरद पवार की राजनीति जो रही है मुसलमानों को लेकर, वही अजित पवार आगे लेके जाएंगे। और अजित पवार को तो नवाब मलिक मलिक को भी जवाब देना है ना। नवाब मलिक तो उनकी बैठक में गए थे देवेंद्र फडणवीस के विरोध के बाद भी। तो अजित पवार जानते हैं कि उनका मूल वोटर कौन है, उनको कौन वोट करेगा। अजित पवार अगर हिंदुत्व की बात करेंगे तो हिंदुत्व के वोटर तो उद्धव के साथ है, बीजेपी के साथ है, एकनाथ शिंदे के साथ है, वो अजित पवार को थोड़ी वोट करेंगे। अजित पवार जानते हैं कि मेरा वोटर कौन है। और अजित पवार जी पश्चिम महाराष्ट्र की राजनीति करते हैं।
अजीत पवार को मुसलमान वोट मिलेगा?
देखिए, उनका जो एरिया है वहां पर उनके साथ लोग जुड़े हुए हैं, उनके पार्टी में कई मुस्लिम हैं। हसीन हसन मुशर्रफ उनके एक बड़े नेता है जो अभी कैबिनेट मंत्री है, वो मुसलमानों के बड़े प्रभावशाली नेता है। तो अजित पवार जानते हैं कि जिस क्षेत्र की राजनीति करते हैं और इतने सालों से राजनीति करी है, वो मुसलमानों के बेस्ट राजनीति करी है, हिंदुत्व के खिलाफ लड़के राजनीति करी है, शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ।
हम्म। नितेश राणे जो नितेश राणे जो आग उगल रहे हैं उसके बावजूद मतलब वो नहीं देखेगा कि भाई सरकार तो यही है।
जी
बीजेपी नीतीश कुमार के, नीतीश राणे के खिलाफ कुछ कर नहीं रही।
अजित अजित पवार अजित पवार की समस्या यही है। अजित पवार ने लोकसभा में देख लिया जिस हिसाब से उनको मतदान मिला है और जिस तरीके से वो असहज मिल रहे हैं। और देवेंद्र फडणवीस ने तो बहुत स्पष्ट बोल दिया अभी कि अजित पवार के कारण हम हारे हैं, अजित पवार का वोट हमें ट्रांसफ़र नहीं हुआ है, स्पष्ट बोला अजित पवार के लिए।
अच्छा,
तो अजित पवार के अंदर कहीं ना कहीं चल रहा है कि क्या मैं इस तरीके से पार्टी के साथ जुड़कर चुनाव लड़ सकता हूं।
और संजय राउत कौन सी चिंगारी लगा रहे हैं कि बीजेपी किसको तलाक देने वाली है, किससे निकाह करने वाली है? क्या मतलब क्या उनका कि अजीत पवार को अलग करने वाले हैं?
देखिए, संजय राउत तो अजित पवार को संदेश देना चाहते हैं कि भाई आपके साथ जो देवेंद्र फडणवीस ने जो बयान दिया था कि अजित पवार के कारण हम हारे हुए, तो हो सकता है वो आपको गठबंधन से बाहर कर दे दोनों मलाई।
हम्म
उसने कल कहा संजय राउत ने कि देवेंद्र फडणवीस और एकनाथ शिंदे मिलकर मलाई बांट लेंगे, आपके हाथ कुछ नहीं आने वाला है। मतलब सीधा सा संदेश है कि आप अपने चाचा के पास लौट के आ जाइए और हमारे साथ आ जाओ।
तो आप सर, आपके सोर्सेस क्या कह रहे हैं? क्या इस, इस चुनाव से पहले कोई पार्टी इधर से उधर होने वाली है?
नहीं, मुझे नहीं लगता कोई गठबंधन नहीं रहेगा। बस ये हो सकता है कि अंतिम समय में अजित पवार अलग लड़ने का फैसला ले सकते हैं। अगर उन्हें ऐसा लगता है कि उनको वो ट्रांसफर उनके साथ नहीं हो रहे एकनाथ शिंदे और बीजेपी के, तो वो अलग लड़कर अपनी शक्ति देख सकते हैं।
हम्म
फिलहाल गठबंधन में कोई बड़ा परिवर्तन मुझे नजर नहीं आ रहा है।
सर किसको तलाक, किसको? हाँ हाँ हाँ,
देखिए, ये तो अभी जैसे कहा कि अजीत पवार अपनी पॉलिटिक्स देख रहे हैं, देवेंद्र फडणवीस जी सत्संग कर रहे हैं। जब वोट जिहाद की बात वोट जिहाद की बात कर रहे हैं तो सत्संग ही कर रहे होंगे, पॉलिटिक्स के लिए तो नहीं कह रहे होंगे।
सत्संग कर रहे हैं। ये वोट जिहाद डॉग विसल है, मतलब अब जाहिर है कि लोगों को कह रहे हैं जागरूक हो जाओ, या सच में इनको डर लग रहा है इससे मुस्लिम वोट हमारे खिलाफ जाता है?
नहीं, मुझे पता नहीं डर लग रहा है कि नहीं लग रहा है, लेकिन जो सबका साथ सबका विकास की बात करती हो पार्टी, वो वोट जिहाद की बात करेगी तो सवाल तो खड़े होंगे ना कि क्या हो रहा है। और फिर आप अजीत पवार के साथ भी चल रहे हो, लेकिन राजनीति में इतना इंपॉर्टेंट नहीं ना, वो तो बात तो भ्रष्टाचार के खिलाफ भी कर रहे थे, तो इसलिए इतना गंभीरता से इनको लेना नहीं चाहिए। आज चुनाव हो रहा है, देवेंद्र फडणवीस जी का अगला भाषण दे सकते हैं कहीं पर, वो कहें कि भाई मुसलमान हमारे साथ रहेंगे तभी हम देश को आगे बढ़ाएंगे, मुसलमान के बिना हम नहीं जाएंगे। इसलिए इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए। अलग अलग समय पर अलग अलग बोलते रहते हैं कि क्या हो रहा है। मैं सारा इलेक्शन रिजल्ट देख रहा था, चौदह सीटों के अलावा जो सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीती या हारी है, उसमें कितनी सीटें वो वोट जिहाद की वजह से हारे।
नहीं, वैसे आपने जो
मालेगांव का जिक्र किया है, उसमें एक लाख नब्बे हज़ार वोट है। मालेगांव की जो एक सीट है, मालेगांव वाली जो सीट है धुले में, उसको एक लाख चौवन चौरानवे हजार वोट मिला है। तो ये बात तो आप कभी वोट कटवा के लिए करते, किसी एक पार्टी के लिए करते।
सर इस पर बहस होने लगी अभी जो आपने बात की खुल करके कि बीजेपी का नारा सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सब प्रयास सब कुछ है, सब कुछ है।
हाँ यार, एक साफ करें
नहीं नहीं, लेकिन कह रहे हैं कि फिर भी अगर एक कम्युनिटी हमें हराने के लिए ही वोट करती है और एक तरफा वोट करती है तो हम उसका जिक्र तो करें कि भाई हम कुछ भी कर लें, ये हमारे साथ नहीं है, ये चाहते हैं हम सिर्फ चाहते हैं कि हमारे।
नहीं तो वोट तो कोई भी का। अयोध्या में किसने दिया था? अयोध्या में क्यों हारे थे आप?
हम्म
वोट जिहाद था। और अभी तो 240 सीटें आई है ना, 435 सीटों पर लड़ो आप, तो तीन दो सौ सीटें किस जिहाद की वजह से आ रहे हैं? इसका भी तो जवाब होना चाहिए। इलेक्शन इलेक्शन के तरीके से लड़ा जाता, बहुत सारे कारण, मतलब ये भी एक कारण है कि किस पर लड़ना चाहिए नहीं लड़ना चाहिए।
हम्म
और मैं तो बार बार कहता हूँ कि यदि ये आरोप लगता हो किसी एक कम्युनिटी पर तो उसको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि वो मेन स्ट्रीम से अलग होने की वो एक आशंका बनती है उसमें।
यदि इस तरह का कोई माहौल बन रहा हो तो। लेकिन आप इसी तरह का माहौल बनाता रहे आप मुझे बताइए ना 200 सीटों पर आज डिबेट कर लेते हैं चलिए हम सब लोग बैठे हुए कि बताइए वोट जिहाद से कितनी सीटें भारतीय जनता पार्टी हारी है?
हाँ जी, करते हैं, चलिए। हाँ और हिंदुओं ने कितनी हराई?
हाँ कितनी हराई है?
बताइए त्रिपाठी जी।
नहीं अच्छा है ये इस तरफ़ हम चर्चा ले जाएँगे तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। एक देश का नहीं नहीं मैं वही मैं तो बोल ही रहा हूँ।
नहीं दिक्कत क्यों हो जाएगी? चौदह सीटें हारी है बीजेपी मुसलमानों से तो अड़तालीस सीटें हैं चौबीस सीट चौंतीस सीटें जो है
नहीं मैं बोल ही रहा हूँ मैं
चौंतीस किससे आ रहे?
चौंतीस हिंदुओं से हारी ना?
बोल ही रहा हूँ। देश का सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश।
चौंतीस में से जीते भी हैं।
हाँ चौंतीस में से
देश का सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश। उस सबसे बड़े राज्य में सबसे ज़्यादा सांसद की सीटें जीतने वाली पार्टी है समाजवादी पार्टी। समाजवादी पार्टी जब विधानसभा चुनाव हुए तो उसके बाद क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा हर विधानसभा से दस हज़ार मुसलमान और दस हज़ार यादव। उन्होंने बस वोट जिहाद नहीं बोला, लेकिन मुसलमान और यादव कहा कि उसको चुनाव आयोग ने हटा दिया। ज़्यादा खराब बयान ये था, ये ज़्यादा खराब बयान ये है। अब मैं विजय जी पर छोड़ता हूँ।
नहीं मैं तो ये कह रहा हूँ सत्तर सीटें जब भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में जीतती है तो वो किस वोट जिहाद से जीतती है?
अब आगे आगे सर मैं अब अपनी बात पूरी कर लूँ। नहीं नहीं मैं वही तो बता रहा हूँ।
बताइए सत्तर सीटें भी जीती है ना आपने?
क्या समाजवादी पार्टी
चलो एक बार ये आप जवाब देना चाह रहे हैं।
हाँ।
समाजवादी पार्टी जब वो कहती है कि यादव और मुसलमान वोट चुनाव आयोग काट देता है, <clears throat> जबकि उसका कोई प्रमाण नहीं है, उसका कुछ तय नहीं है, अगर मेरा वोट नहीं हो पाया तो मेरी लापरवाही है, मेरी गलती है। आप कह रहे हैं कि बीएलओ मुसलमान हटा दिए क्योंकि उस पर भरोसा नहीं है उनको, और अगर देवेंद्र फडणवीस कह रहे हैं कि भाई ये ये विधानसभा सीटें हैं, चार में हम जीत रहे थे, एक विधानसभा जो मुस्लिम बहुल थी उसने हमें हरा दिया, अब उसको वोट जिहाद शब्द कह रहे हैं, उस पर अगर ऐतराज है तो अलग बात है। लेकिन क्या किसी पार्टी को अपनी हार इस तरह से होती हुई दिख रही तो उस गलती को चिन्हित भी नहीं करे, अपने वर्कर्स को बताए नहीं?
गलती किसकी है? नहीं, क्या क्या गलती है इसमें?
बड़ी सीधी सी बात है। इसका मतलब जहाँ नहीं, इसका सीधा सा मतलब है कि जहाँ मुस्लिम बहुल होंगे वहाँ भारतीय जनता पार्टी लिए कठिनाई होगी, तो वो हिंदू मतों पर कंसंट्रेट करेगी।
मुसलमानों ने जिताने के लिए तो कभी वोट नहीं दिया बीजेपी को। हम्म।
सीधी सी बात है। इसमें इतना मतलब मैं समझ नहीं पा रहा हूँ विजय जी इतने क्यों परेशान हो गए?
नहीं नहीं हिंदू पर कंसंट्रेट करने की बात ही नहीं मैं तो कह रहा हूँ जब बहत्तर सीटें जीतते हैं तो किसकी वजह से जीत रहे हैं?
अरे क्यों नहीं है ना ना,
और बहत्तर से जब तैतीस पर आ जाते हैं तो किसकी वजह से आ जाते हैं?
मैं वही तो कह रहा हूँ कि जिसकी आप तैंतीस सौ सैंतीस कह रहे हैं, मैं उन्हीं की तो बात कर रहा हूँ कि अखिलेश यादव ने तो चिट्ठी लिखी भाई।
नहीं, सिर्फ़ उससे हार गए क्या आप? वो वो दस दस हज़ार से मुसलमान और यादव के वोट से।
सिर्फ उस एक चीज से हारते हैं क्या?
बहुत सरलीकरण।
एक चीज से हारते हैं क्या? लेकिन अगर वो दिख रहा है कि मुसलमान एकजुट होकर हरा रहे हैं तो क्या वो बात भी नहीं करे?
सर काउंटिंग सेंटर में जो कांग्रेस के उम्मीदवार हैं वो ये बोल रहे थे जब हार रहे थे कि मालेगांव की पेटी खुलने दो अभी।
कमाल कर रहे हैं आप।
डेढ़ लाख से पीछे थे कह रहे थे खुलने
अरे
अच्छा तो 2014 का भी बताएँ ना, मालेगांव में कितने मुसलमानों ने आपके खिलाफ वोट किया?
दो।
मैं तो कह रहा हूँ हमेशा ही खिलाफ वोट करते हैं भाई वो तो,
किया है ना सर?
नहीं, लेकिन
लेकिन
देखिए एक तरफ़
क्यों बताएँ?
इस बार आप उसको जिहाद से जोड़ रहे हो।
नहीं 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 सौरभ जी, अब अब देखिए, अब आप दूसरी तरफ आप चले जा रहे हैं।
यहाँ से।
जब वो हार रहे हैं तभी तो बताएँगे ना। अगर 303 सीट जीत जाते, मालेगांव धुले भी जीत जाते, तो वो ये बात क्यों करते? तब वो करते। समाजवादी पार्टी जब हारी तो की ना कि भैया मुसलमान वोट नहीं थे, यादव वोट नहीं थे, ऐसे ही तो बात होती। राजनीतिक दल और कैसे बात करते? भाजपा बात करे तो कम्युनल हो जाता है, दूसरे लोग बात करें तो आप कहते हैं कि ना ना ये तो सामाजिक न्याय है, ये तो बड़ी सेकुलर है, यही फ्रॉड सेकुलरिज्म है।
हम्म।
आप बताइए ना मुझे, आप किसी भी मुस्लिम बहुल कॉन्स्टिट्यूएंसी में क्या आपको लगता है कि कोई जीत सकता है? कोई भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है?
ठीक है।
पिछला रिजल्ट आज इस पर इस पर डिबेट करते हैं।
मुसलमान को ही लगा के जीत सकती है?
आज मैं इस पर बात करता हूँ।
क्या किस किस बात पर? मुझे ब्रेक भी लेना है सर।
जो मुस्लिम मुस्लिम नहीं नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल खड़ा किया है कि मुस्लिम डोमिनेंस में बीजेपी जीतती कि नहीं जीती।
हाँ।
पिचहत्तर कॉन्स्टिट्यूंसी है देश भर में पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी जिसे मुस्लिम डोमिनेंस कॉन्स्टिट्यूंसी माना जाता है। उसमें से 2019 में भारतीय जनता पार्टी ने 35 सीटें जीती। 35 सीटें जीती है जिसे मुस्लिम डोमिनेंस की कॉन्स्टिट्यूंसी कहते हैं। तो आप अपनी पार्लियामेंट्री जो
पिछहत्तर में से।
नहीं, फिर फिर थोड़ा सा आपने
एक्सरसाइज है उस पर
अच्छा
आपने तथ्यों के साथ फिर थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया।
कोई तथ्य नहीं बताइए इसमें।
डोमिनेंस जब आप कहते हैं तो मतलब कितने परसेंट?
जो भी जी जिस पर जिस पर माना जाता है कि मुसलमानों की वजह से
जहाँ जहाँ
अच्छा
पार्टी जीत रही है।
जहाँ चुनाव जिताने की स्थिति में है वो भारतीय जनता पार्टी को हराता है।
सर इसको आगे इसको आगे कंटिन्यू कर ले। आगे भी हमको चुनाव की बात करनी है।